प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल StudyWithPradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, Upsssc breaking news में हम आपको बताने जा रहे हैं समूह गा की भर्ती से संबंधित बड़ी खबर। आयोग ने कसी कमर, कौन है आखिर में इसके बारे में भी बताएंगे और यहाँ पे क्या है बड़ी जानकारी। अगर आप सो रहे हैं तो जग जाइए, चूँकि अगर आपको नौकरी चाहिए 2021 में तो आपको ये सारे कार्य करने होंगे। बस इस वीडियो को पूरा देखिएगा, हंसना मना है। लास्ट में हम आपको एक काम की बात बताने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताएंगे, लेकिन तब तक आप धैर्य से बने रहिए, तो उसके लिए हंसना मना है, इसलिए आप गौर से सुनिए। अगर आप ये वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जरूर देखिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब चलिए काम की बात करते हैं। यहाँ पे देखिए, आपको जब हर महीना स्टार्ट होता है तो महीने के शुरुआत में बड़ी-बड़ी खुशखबरियाँ आती हैं और जैसे ही महीना लास्ट होता है वो खुशखबरी चली जाती है। बाद में हम बताएंगे, इस वीडियो का लास्ट जब आएगा तो हम आपको बताएंगे खुशखबरी आती कहाँ से और जाती कहाँ पे है। ठीक है, तो आप बने रहिएगा, तभी आपको पता चलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, बस आपको वहाँ पे थोड़ा धैर्य रखना होगा। आपने पेपर में देखा होगा, अगर नहीं देखे होंगे तो यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं। खुशखबरी है, पंचायत चुनाव के बाद होगी समूह गा की भर्तियाँ। ठीक है, बम्पर भर्तियाँ। तो बम्पर भर्तियाँ कैसे क्या हैं, इनके बारे में हम लास्ट में बताएंगे आपको एक बड़ी चीज़ जो आपको जानना अति आवश्यक है। पंचायत चुनाव और यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा के बाद प्रदेश में समूह गा की बम्पर भर्तियां होंगी। आयोग की मंशा इस साल तकरीबन पचास हज़ार भर्तियां कराने की है, इस साल मतलब 2021 में। हालांकि 2020 में भी ये बात कही जा रही थी, बहरहाल 21 में भी ये बात कही जा रही है। नए साल में दो स्तरीय परीक्षा प्रणाली, जैसा कि आप जानते हैं कि पेट एग्जाम होगा, उसके बाद आपका पेपर होगा। ठीक, उसके बारे में भी बताएंगे। प्रारंभिक परीक्षा की रणनीति क्या है हमने एक वीडियो में बता रखा, अगर आप नहीं देखें जरूर देखिएगा, उसमें आपके सारी चीज़ें हैं और पेट का सिलेबस भी हमने आपको प्रोवाइड कराया है। यदि आप चैनल पर नए हैं और आपको सिलेबस नहीं मिला तो आप नीचे जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया गया है 8004109989, उस पर आप whatsapp करिए अपना नाम और डिस्ट्रिक्ट नाम Upsssc लिख करके हम आपको पीडीएफ सेंड कर देंगे, पूरा सिलेबस जो पेट एग्जाम का प्रारंभिक सिलेबस है। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं। तो प्रारंभिक परीक्षा की योजना और पाठ्यक्रम का प्रस्ताव तैयार कर मंजूरी के लिए शासन को भेज दिया। आयोग के पास पिछले वर्ष विभिन्न विभागों में समूह खा के रिक्त पदों रिक्त लगभग पैंतीस हजार पदों का पदों पर भर्ती के लिए अधियाचन आए हैं। सरकार के पिछले वर्ष 31 अगस्त को सरकारी गजट में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आरक्षण अधिनियम 2020 को अधिसूचित करते हुए इसे सभी भर, सरकारी भर्तियों में लागू करने के लिए गत वर्ष 8 सितंबर को शासनादेश जारी कर दिया गया था। इस अधिनियम को सरकारी भर्तियों में 1 फरवरी 2019 से प्रभावी माना गया है। लिहाजा आयोग से संबंधित विभागों को अनेक अधियाचन वापस भेजते हुए उनमें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आरक्षण अधिनियम 2020 के अनुसार भी आरक्षण के प्रावधान पर संशोधित अधियाचन देने के लिए कहा गया था। आयोग को अब तक विभिन्न विभागों में लगभग पच्चीस हजार रिक्त पदों के अधियाचन मिल चुके हैं। इनमें से पंद्रह हजार पदों के लिए भेजे गए संशोधित अधियाचन परीक्षण के बाद सही हैं या कुछ कमियां हैं जिन्हें दूर किया जा रहा है। अब देखिए काम की बात, यहाँ पे प्रारंभिक परीक्षा योजना यानी पेट एग्जाम जो होगा उसके लिए पार्ट प्राथमिक जो आपका पाठ्यक्रम होगा उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। आयोग अब दो चरणों में परीक्षाएं आयोजित कराने जा रहा है। अगर आप कभी आईबीपीएस का पेपर दिए होंगे या आईबीपीएस के बारे में सुने होंगे या आपका रिलेटिव को दिया होगा तो उससे पूछिए कि भैया आईबीपीएस में क्या होता है, स्कोर कार्ड कैसे जारी होते थे। सेम कंडीशन यहाँ पे भी आपके प्री में स्कोर कार्ड आपको दिए जाएंगे, उसी हिसाब से जो रिक्तियाँ आएंगे उस रिक्तियों के हिसाब से आपको क्या करना होगा, अप्लाई करना होगा और वो भर्तियों की संख्या के हिसाब से ऊपर की मेरिट लिस्ट के हिसाब से आप उतने मेरिट तक के लोग उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं एन के एन प्रकार आपको पेट एग्जाम में बहुत अच्छे नंबर लाने होंगे, जिसके लिए आपकी क्लासेस 20 जनवरी से शुरू होनी है। तो 20 जनवरी से आप अपनी क्लासेस यहाँ से देख सकते हैं, फ्री में क्लासेस हैं। और कोई जानकारी अगर आप चाहते हैं तो 8004109989 पे आप कॉल करके व्हाट्सअप करके अपनी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। तो बात यहाँ आप कर रहे थे, आयोग अब दो चरणों में परीक्षाएं आयोजित कराने जा रहा है। पहले चरण में अभ्यर्थियों की स्क्रीनिंग के लिए प्रारंभिक परीक्षा होगी। आयोग ने प्रारंभिक परीक्षा की योजना और पाठ्यक्रम तय कर उसे शासन को मंजूरी के लिए भेज दिया। मैंने आपसे पहले ही बताया कि अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए सिलेबस का तो आप हमें कमेंट करिए, हम बताएंगे। प्रारंभिक परीक्षा दो घंटे की होगी, जिसमें सौ विकल्पी प्रश्न होंगे। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए उत्तर देने पर सही जवाब के एक चौथाई अंक काटा जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा अप्रैल के अंत में संभावित। आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार ने बताया कि प्रारंभिक परीक्षा 25 से 30 लाख अभ्यर्थियों के शामिल होने की संभावना है। इतनी बड़ी संख्या के अभ्यर्थियों की परीक्षा कराने के प्रशासन की अहम भूमिका होगी। लिहाजा प्रारंभिक परीक्षा पंचायत चुनाव और यूपी बोर्ड परीक्षा के बाद कराने की मंशा है। मौजूदा हालात में प्रारंभिक परीक्षा अप्रैल के अंत में कराने की उम्मीद की जा रही है। मुख्य परीक्षा के लिए बन रही मास्टर कैटेगरी, तो प्रारंभिक परीक्षा के आधार पर शॉर्टलिस्ट किए जाने वाले अभ्यर्थियों के लिए आयोग मुख्य परीक्षा आयोजित कराए, कराएगा। प्राप्त हो रहे अधियाचन के आधार पर आयोग समान शैक्षिक योग्यता वाले पदों के लिए समूह यानी मास्टर कैटेगरी बना करके उसका पेपर कराएगा। मास्टर कैटेगरी बनाकर सारे अधियाचन को उनके वर्गीकृत किया जाएगा। फिर प्रत्येक समूह की मुख्य परीक्षा आयोजित की जाएगी। अब यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, ये जो आपका पोस्टर लगा हुआ था कि आखिर में यहाँ पे देखिए स्पष्ट रूप से लिखा गया है, आयोग ने कसी कमर। पिछले छः सात महीने में आप देखे होंगे तो हर महीने के शुरुआत में ये बात आती है कि आयोग कमर कस चुका है, पैंतीस हज़ार भर्ती आने वाली है, लेखपाल की दस हज़ार आने वाली है, जूनियर असिस्टेंट की आठ हज़ार आने वाली है, एसआई की दस हज़ार आने वाली, अलग अलग विभाग के, मतलब अगर पूरे भर्तियों की बात कर लें, वन रक्षक की दो हज़ार आने वाली, ठीक है, तो पूरा मतलब बीडीओ कितनी आने वाली है, जूनियर असिस्टेंट कितनी, इलाहाबाद हाई कोर्ट का भी कभी कभी नोटिस आती है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट कराएगा चार हज़ार भर्तियाँ। पिछले छः महीने से जुमलेबाजी चल रही है। मैं ये नहीं समझ पाता हूँ कि आयोग हर महीने की शुरुआत में कमर कसता है और महीने के लास्ट में उसका पेटीकोट खोल के कौन भाग जाता है, आज तक मुझे ये बात समझ में नहीं आई।
तो अगर आपके समझ में आएगी तो कमेंट बत-, करके बताइए कि उसका पेटीकोट खींचता कौन, कौन उसकी इज्जत लूट रहा है जो हर महीने उसका खुल जाता है और फिर महीने के शुरुआत में बांध लेता है। तो ऐसी चीज़ें ऐसा क्यों हो रहा है, ये बात आप खुद कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और अपने दोस्तों को भी बताइए कि भैया देखिए कमर खुल रही है, आप सजग रहे, नहीं तो आपकी भी खुल सकती है। और खुल ही रही है, दो साल से भर्तियों का इंतजार आप कर रहे हैं, तो इससे बुरी स्थिति और क्या हो सकती है। दो साल से आयोग एकदम ऐसे चुप बैठा है जैसे कि सांप निगल ले मेढक ओढक को ना, तो मेढक को निगलने के बाद वो सात दिन तक भोजन नहीं चाहिए उसे। वही स्थिति हमारे आयोग की है। दो साल से सुन्न पड़ा हुआ है, जैसे लगता है कि इसको कोमा का इंजेक्शन दे दिया गया और कोमा की स्थिति में पड़ा हुआ है। हर महीने में जागेगा एक बार, पेपर वाले खाली उसको पेपरबाजी करेंगे, हम लोग उसको आप तक पहुंचाते हैं, फिर आप लोग उल्टा पलटा कमेंट हम लोगों को करते हैं कि आप तो कहे थे। तो भैया मेरी कोई गलती नहीं है, देखिए जो आयोग कहा है मैंने उसी बात को आप तक पहुँच पहुंचा दिया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम लोग नहीं पहुंच पाते हैं, पेपर ही एक सहारा होता है जहां से प्रेस कॉन्फ्रेंस की चीज़ें निकल कर के आती हैं और हम आप तक पहुंचाते हैं। तो आप चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, अपने दोस्तों को कर दीजिए शेयर। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक लीजिए करिए इजाज़त, नमस्कार।